तो आपकी नजर में लोगडान का मतलब क्या होता है दुलाई उसकी की जाती है जो बेबजर रोड पर घुम रहा हो हम लोग अच्छी तरह पैचान सकते हैं कि कौन कितना आवारा है और कौन कितना सरीफ सिर्फ लोगों की ठुकाई करना ड्यूटी नहीं है हमारी अगर किसी गरीब आदमी के घर रासन खत्म हो जाए और वो गल्ती से रासन लेने मार्केट चला जाए तो उसके साथ ऐसा स्लूक किया जाता है जैसे वो कई बहुत बड़ा मुजरिम हो तुम कहां पर रहते हो, कहां जा रहे हो, लोग डाउन से पहले क्या कर रहे थे, इतने दिनों से क्या सो रहे थे अपने हाथ आगे करो, अनाप सनाप उस वेक्ति की पीट पर डंडे बरसाए जाते हैं और फिर उसे कहते हैं, जाओ अपने घर जाओ, वापस दिखाई मत दे जाना जूरान उस आदमी को जाना पड़ता है, और उसके जाते ही, साब लोग आपस में ये बाते करते हैं ठुकाई के इस वीडियो को कहाँ पर डाला जाए, वाटसाइप, अरे नहीं नहीं, वाटसाइप पर तो टाइम लगेगा फेस्बुक पर वाइरल करते हैं, उसे फेस्बुक पर वाइरल किया जाता है, उससे हमारी इज़त नहीं बढ़ती, उसका मजाक बनाया जाता है सेकडों किलोमेटर दूर मजदूरी करने वाला घर लोटते वक्त पीटा जा रहा है तो इसके जिम्मेदार हम है कल तक पुलिस के जट करने वाला भी आज अगर पुलिस को गाली दे रहा है तो इसके जिम्मेदार हम है हमारे डिपार्टमेंट का सर्मनाक वीडियो देखते ही देखते सोसल मीडिया पर वाइरल हो जाता है तो इसके जिम्मेदार हम है कोरोना वाइरस की इस जंग में हमें लोगों को बचाना है लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं? उन्हें डंडों से पीट रहे हैं नहीं उन्हें पीटना नहीं हैं उन्हें समझाना हैं हो सकता है वो किसी बहुत जरूरी कारिये से बाहर निकले हो सरकार ने कोरोना जैसी बिमारी के इलाज के लिए होस्पिटल में डोक्टर्स को रखा है और समाज की इफाज़त के लिए हमें डोक्टर्स तो भगवान बने हुए हैं लेकिन हम मोदी जी ने लोकडाउन के वक्त कहा था कि आपको जरुवत की चीज़े मिलती रहेंगी लेकिन हमें एक बार भी नहीं सोचते हम उल्टा लाटी चार्ज करते हैं हो सकता है किसी के घर सामकर रासन ना बचाओ नहीं हमें ये तरीका बदलना है अपनी इमेज बदलनी है ताकि लोग हमारे बारे में भी कुछ अच्छा कहें और ये सब किसी बेबस को पकड़कर डंडे मारने से या उनकी वीडियो वाइरल करने से नहीं होगा कोरोना के जंग में जीत मिलेगी और हमारी इमेज बदलेगी